हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं आपकी दोस्त अर्चना। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बिना तंदूर के घर में ही बहुत आसानी से तन्दूरी मोमो बनाने की रेसिपी। इसमें भरपूर मैरिनेशन होगा और मार्केट वाला स्वाद भी होगा। और आज हम Tandoori Masala भी घर पर ही बनाना बताएँगे। तो बिना देर करे शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। तो तन्दूरी मोमो बनाने के लिए सबसे पहले हमें बनाना होगा Tandoori Masala. तो उसके लिए मैंने यहाँ ले लिया एक पैन और साथ में ले लिया एक चम्मच। कोई भी आप घर की चम्मच ले लीजिए, जिससे सारा मेजरमेंट आप उसी से ही करेंगे। सबसे पहले मैंने लिया दो बड़ी चम्मच धनिया। अब उसी चम्मच से मैंने लिया है जीरा एक चम्मच, एक चम्मच लिया है काली मिर्ची, साथ में मैंने ले ली है आधी चम्मच के करीब मेथी, आधी चम्मच के करीब Ajwain और आधी चम्मच के करीब ही सरसों और दो बड़ी इलायची और चार लौंग, साथ में दो बड़ी चम्मच Kasuri Methi. अब इन सबको हमें ड्राई रोस्ट करना है ताकि इसमें अच्छी सी खुशबू आ जाए, बढ़िया सा फ्लेवर आ जाए। देखिए बहुत जल्दी रोस्ट हो जाते हैं, हमारे रोस्ट हो गए, हमें ज़्यादा जलाने नहीं है। अब लेते हैं एक ग्राइंडिंग जार और उसमें अपना सारा का सारा मसाला डाल देते हैं। और अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार और एक चम्मच भर के उसी चम्मच से ही Amchur Powder, साथ में मैंने ले लिया एक चम्मच chat masala और उसके साथ थोड़ी सी ले लिए हींग। करीब दो से तीन बड़ी चम्मच आप इसमें डाल सकते हैं। अब इसको पीस लेते हैं और ये देखिए हमारा कितना बढ़िया मसाला पीस के तैयार हो गया। मैं आपको दिखाती हूँ निकाल के। देखिए है ना बिल्कुल मार्केट जैसा कलर और खुशबू तो ओ हो हो बहुत ही बढ़िया आ रही है। तो हमारा मसाला तैयार है। अब इसका डो लगा लेते हैं मोमोज का। तो मैंने यहाँ ले लिया maida, इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और आधी चम्मच के करीब vinegar. बस अब सिंपल पानी डाल के इसका एक डो तैयार कर लेते हैं। हमें इसका डो सॉफ्ट नहीं बनाना, हार्ड बनाना है, मगर बहुत ज़्यादा हार्ड भी मत कर दीजिएगा। मगर हाँ, इसको मलना बहुत ज़रूरी है, जितना आप मलेंगे उतना डो हमारा बढ़िया बनेगा। अब देखिए हमारा डो बन के बिल्कुल तैयार है। लास्ट में इसमें बिल्कुल आधा चम्मच के करीब मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा ऑयल और बस अब इसको अच्छे से मलते हुए इसको रख देंगे थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए। इतने अपने अंदर की फिलिंग तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ ले ली थोड़ी सी बंद गोभी, थोड़ी सी गाजर, थोड़ी सी मैंने ले ली इसमें हरी प्याज। इससे पहले मैंने पत्ता गोभी को जो है ग्रेट कर लिया है और साथ में जो गाजर है उसको भी ग्रेट करके ले लिया। अब डालेंगे इसमें थोड़ा सा नमक और नमक डाल के हम इसको जो है मिक्स करते हुए रख देंगे आधा घंटे के लिए। नमक के साथ मिलाकर रखने से सब्जी अपना पानी छोड़ देंगी। और आधा घंटे के बाद में ये देखिए इसको इस तरीके से कस के निचोड़ेंगे तो सारा पानी अलग रह जाएगा और हमारी सब्जी बिल्कुल अच्छी हमें मिल जाएगी जैसे हमें चाहिए। अगर सब्जियों में पानी रह गया तो हमारे मोमोज कढ़ाई में जाते फट जाएँगे, इसलिए कस के निचोड़ दीजिए। अब लेते हैं एक बाउल और इसमें अपनी पत्ता गोभी और गाजर को डाल देंगे।
और इनको डालने के बाद आप इसमें डालेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। और साथ में जो हरी प्याज ली थी उसका हरा वाला भाग काट लिया है मैंने। ये भी इसमें मिक्स कर देंगे। अब जाएगा इसमें हमारा Tandoori Masala. बस, हमें इसमें कुछ नहीं डालना, Tandoori Masala हमने बना ही लिया है। बस इसको अच्छे से करेंगे मिक्स और हमारी मोमोज की फिलिंग तैयार। और अब करते हैं मैरिनेशन तैयार। तो उसके लिए बाउल में डालेंगे थोड़ा सा दही और दही में डालेंगे थोड़ा सा नमक और नमक के बाद डालेंगे एक चम्मच देगी मिर्च और अपना मसाला, यानी हमारा Tandoori Masala. अब इसको कर लेते हैं अच्छे से मिक्स और इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट। उसका फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है। साथ में मैंने भुने हुए बेसन ले लिया है। आप जो है इसको ड्राई रोस्ट कर सकते हैं बेसन को और उसके बाद इसमें डालिएगा ताकि पका हुआ रहे, कच्चा ना रहे। और अब लास्ट में जाएगा इसमें सरसों का तेल। सरसों का तेल भी मैंने पका कर ही लिया है। और इन सबको भी अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। तो हमारा मैरिनेशन भी बनके तैयार हो चुका है। तो हमारी तो तैयारी पूरी है, मैरिनेशन भी तैयार है, अंदर की फिलिंग भी तैयार है, आटा भी तैयार है। तो अब फटाफट से मोमोज बनाते हैं। तो सबसे पहले आटे को थोड़ा सा मलेंगे और मल के मैं इस तरह से लंबा लंबा करके इसमें से जो है ना एक साइज की जो है लोई कट कर लेती हूँ, जिससे हमारे सभी मोमोज एक साइज के बनेंगे। तो ये लीजिए, मैंने तो सारी लोई कट कर ली। अब इसको जो है बेलेंगे। तो एक एक ऐसे लोई बनाएँगे अलग अलग और इसको बेल लेते हैं। अगर आप सिंपल प्लेन मोमोज बना रहे हैं तो आप जितना पतला बेलें उतना बढ़िया है, मगर मैं थोड़ा सा थिक रख रही हूँ क्योंकि मैं इसमें थोड़ा सा डिज़ाइनर बनाने वाली हूँ। मगर पहले मैं आपको सिंपल प्लेन भी एक बना के दिखा देती हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले हम जो है इसमें लगाएँगे चारों तरफ पानी और अब बीच में डालेंगे थोड़ी सी फिलिंग। अब इसको एक साइड से पकड़ के हम उठाएँगे इस तरीके से और इस तरीके से उठाते हुए चारों तरफ से ऐसे ही फोल्ड करते हुए चले जाएँगे, एक के ऊपर एक ऐसे रखते हुए चलेंगे इस तरीके से। देखिए बिल्कुल ऐसे, और ऐसे करते करते बिल्कुल लास्ट आ जाएगा तो इसको इधर से ले लेंगे। ये लीजिए हमारा मोमोज बनके तैयार है ना। कितनी आसान सी रेसिपी। तो हमारी ये तो बन गई एक शेप, बिल्कुल जो सिंपल सभी बनाते हैं, मगर मैं आज थोड़ा सा डिजाइनर बना रही हूँ। तो उसके लिए करना ये है कि पहले हमने बीच में फिलिंग भर दी, अब चारों तरफ किनारे पे थोड़ा सा पानी लगा देंगे जिससे हमारे एजेस अच्छे चिपक जाएँ। और अब बस एक साइड से इधर से उठाएँगे और एक इधर से उठाएँगे, इन दोनों को बिल्कुल सेंटर का पार्ट ऐसे पकड़ लेंगे। अब ऐसे ही इधर उधर का सेंटर भी पकड़ लेंगे, यानी कि हम इधर का पार्ट ऐसे उंगली से दबा देंगे कस के, और इसको जो है ऐसे ही यहाँ से भी पकड़ना है। तो चारों पार्ट हमने ऐसे पकड़ लिए। और चारों पार्ट पकड़ने के बाद ये साइडों को ऐसे दबा देंगे, इनके एजेस टाइटली बिल्कुल प्रेस करिएगा, बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलना चाहिए इस तरीके से। और अब इन दोनों को ऐसे पकड़ेंगे और इन दोनों को आपस में मिला देंगे, बिल्कुल जैसे दिए की शेप होती है ना उस तरीके से। और ये देखिए हमारा मोमोज बनके तैयार है, है ना कितना आसान और कितना खूबसूरत लग रहा है। इस तरीके से अपने सभी मोमोज बना के तैयार कर लेंगे हम। और इधर मैंने ऑयल भी गर्म होने के लिए रखा है। फटाफट फटाफट अपने मोमोज जो है इसमें डालेंगे और इनको फटाफट से फ्राई कर लेंगे। और ऑयल का टेम्परेचर हमें मीडियम रखना, ना तो बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म होना चाहिए और ना ही बिल्कुल ठंडा होना चाहिए। जब भी आप कोई डिज़ाइनर चीज़ बनाते हैं तो उसमें एक तो इस बात का ध्यान रखें कि क्वांटिटी थोड़ी कम ही रखें, यानी कि ज़्यादा एक साथ मत डालें कढ़ाई में और बहुत धीरे धीरे करके इसको पलटना शुरू करें। ये नहीं कि तुरंत पलटना शुरू कर दिया, थोड़ा सा सेट होने के बाद में फिर इस तरह से राउंड घुमा घुमा के चारों तरफ़ से अच्छे से सेक लेंगे जब तक कि हमारे बढ़िया से सिक नहीं जाते। और ये देखिए हमारे सिक्के तैयार होते जा रहे हैं मोमोज, कितने बढ़िया लग रहे हैं। उनको उतार लेते हैं, ऐसे ही अपने सभी राउंड सेक लेंगे जितने आप कंफर्टेबल आराम से सेक सकें। अब हमारा बचा हुआ राउंड वाला जो बचा है उसको भी इसमें सेक लेते हैं। गोल वाले मोमोज मैंने आज सिर्फ़ दो ही बनाए थे तो इनको जल्दी से सेक लेते हैं, क्योंकि ये तो हम हमेशा बनाते ही रहते हैं शेप, मगर ये शेप भी लगती बहुत खूबसूरत है। ये देखिए ये भी फ्राई हो गए हैं। तो हमारे जो है सभी मोमोज फ्राई होके तो तैयार हो चुके हैं। अब इनको डालते हैं मैरिनेशन में। तो सारे अपने मोमोज जो हैं वो एक साथ इसमें डाल देंगे, जिससे कि एक साथ अच्छे से कोट हो सकें। अब उनको इसमें डालने के बाद इनको अच्छे से कर लेंगे कोट, मगर ध्यान से करिएगा, टूटने नहीं चाहिए, बिल्कुल सॉफ्ट धीरे धीरे। और अब इसी में ही हम बीच में बनाएँगे जगह और वहाँ रखेंगे एक कटोरी, क्योंकि हमें इसे तंदूरी फ्लेवर भी तो देना है। यहाँ मैंने गैस पे रखा हुआ एक कोयला गर्म होने के लिए, क्योंकि तंदूरी फ्लेवर के लिए इसका धुआँ देना बहुत ज़रूरी है। कोयले पर डालेंगे थोड़ा सा ऑयल, इसको तुरंत ढक देंगे। इस धुएँ की वजह से आएगा हमारे मोमोज में तंदूरी फ्लेवर। थोड़ी देर तक इसको ऐसे ही ढका रहने देंगे और थोड़ी देर के बाद इसको हटा देंगे। और लीजिए आ गया हमारे मोमोज में वो स्मोकी फ्लेवर जो कि तंदूरी मोमोज में होता है। कटोरी हटा देंगे, इनको सबको बाहर निकाल लेंगे। इन मोमोज के साथ सर्व करने के लिए मैंने कुछ वेजेस भी कट कर रखी हैं, यानी प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर। तो पहले उनको भी जो मैरिनेशन इसका बच गया है ना हमारा, तो उसमें हम इनको डाल देंगे। तो मैं अपनी प्याज डाल देती हूँ। मैंने देखिए ऐसे डाइस में कटिंग करी है तीनों चीज़ों की। इस तरीके से टमाटर भी लिए हैं, उसके बीज हटा दिए बीज के, और ऐसे ही शिमला मिर्च ले ली है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको मैरिनेशन में अच्छे से, ये भी ताकि अच्छे से कोट हो जाए। और अब जलाएँगे गैस और एक एक मोमोज को इस तरीके से गैस पर सेक लेंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल पार्ट है, अगर आप करना चाहें तो ही करें। ये सिर्फ इसलिए है कि हमारे फ्लेवर के साथ साथ टेक्सचर भी बिल्कुल तंदूरी वाला लगे। तो इससे आपको जो टेक्सचर है बिल्कुल तंदूरी वाला लगेगा। ये देखिए लग रहा है ना बिल्कुल तंदूरी टेक्सचर। और इस तरीके से मैं तो अपने सभी मोमोज खैर गैस पर सेक रही हूँ, ये आप चाहे सेकें या इसको छोड़ भी सकते हैं। मगर इसके बाद का जो लास्ट स्टेप है वो करना बहुत ज़रूरी है, वरना हमारे तंदूरी मोमो का स्वाद अधूरा रह जाएगा। तो उसके लिए जब हमने सब्जियां मैरिनेट की थी ना, यहाँ मैंने ले लिया स्टिक। अब इसमें स्टिक में हम सब्जियां डालेंगे, तो इस तरीके से डालिएगा कि बाहर देखिए बिल्कुल शाइन दिखाई दे। मैंने ये वाला पार्ट पीछे लिया सबसे लास्ट में। अब शिमला मिर्च के बाद लगाएंगे टमाटर, और टमाटर के बाद लगाएंगे प्याज, और अब लगाएंगे अपना मोमो।
तो देखिए, बिल्कुल एक सार शेप में रखिएगा इस तरीके से। ये आया आया ना बिल्कुल कितना बढ़िया एकदम से। इसी तरीके से वापस से इसको हम रिपीट करते हैं प्रोसेस को। मगर अब एंड करते वक्त सब्जियों को वापस से उल्टी डायरेक्शन में लगाएँगे, जिससे कि दोनों तरफ़ से एक सार दिखाई दें हमारी सब्ज़ियाँ। ये देखिए, बिल्कुल इस तरीके से। इस तरह से स्टिक तैयार कर करके अपना प्लेट में रख लेते हैं पहले। तो आपसे चाहे तो दो लगाएँ स्टिक में या एक लगाएँ। मैं आपको एक लगा कर भी दिखा देती हूँ। बस ये कि आपकी कोटिंग का ये ध्यान रखना है, शुरू का और एंड का पार्ट जो है वो बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में होना चाहिए, इस तरीके से। और ये लीजिए, मेरी सभी स्टिक्स बन के तैयार हो चुकी हैं। अब चलते हैं पैन की तरफ़, क्योंकि अभी जो ज़रूरी काम था वो करना है। तो यहाँ गैस पर मैंने तवा गर्म होने के लिए रखा हुआ है, इसमें डालेंगे सबसे पहले थोड़ा सा ऑयल और अब जाएगा इसमें खूब सारा सा बटर। हमने ऑयल इसलिए पहले डाला था जिससे कि हमारा बटर जले नहीं। अब इसको चारों तरफ़ अच्छे से फैला देंगे। और अब जो हमारी मोमोज की तैयार स्टिक्स हैं, उनको इसके ऊपर रख देंगे इस तरीके से। ये देखिए, लग रही है ना कितनी बढ़िया। अब इनको बटर में इसी तरीके से अलट पलट करके चारों तरफ़ से अच्छे से सेक लेंगे। और ये देखिए, क्या खुशबू आ रही है तंदूरी मोमोज की। अगर आपके पास ये स्टिक ना हो तो भी आप इसको बटर में सेक सकते हैं। आप एक काम करिएगा, इनको अलग अलग ऐसे ही सब्जियों को और मोमोज को एक फ्राई पैन में बटर में डाल दीजिए और इसको बटर में अच्छे से हिला हिला के सेक लीजिएगा। और ये लीजिए, हमारे तो तंदूरी मोमोज तैयार हो चुके हैं। खाने के लिए इनको सर्व कर लेते हैं। मैंने इन मोमोज के साथ में लिए थोड़ी सी मोमोज चटनी, थोड़ी सी म्योनीज, नींबू। आप चाहें तो इसमें मस्टर्ड सॉस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, चिली गार्लिक सॉस का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद है आप वो इसमें ले सकते हैं। अब खाने से पहले इनके ऊपर डालेंगे नींबू का रस। ये देखिए, आ रहा है ना मुँह में पानी। बस, हमारे तो मोमोज तो तैयार है, फटाफट से हम तो खा लेते हैं। अब आप लोग भी इस रेसिपी से जल्दी से अपने घर में मोमोज बनाएँ, खाएँ और फिर अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।